Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ भार तथा अनुकूलन यानी Load and Adoptation क्या है। दोस्तों, Load and Adoptation किसी को अच्छे से समझ में नहीं आता है। आज आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा, बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। एंड दोस्तों, Sports Training Physical Education में सबसे कठिन टॉपिक माना जाता है। एंड दोस्तों, Physicaleducation के अन्य टॉपिक जैसे sport Components of sports training, जिसके अंतर्गत Strength, Endurance, Flexibility, Speed and coordination आते हैं। एंड Supercompensation kya h, हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस क्या है, motor skill related physical fitness क्या है, इन सब के बारे में यदि आप पूरे डिटेल में अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं तो मेरे चैनल के Sports Training के प्लेलिस्ट में जाकर के इन सब वीडियो को वॉच कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं आज के टॉपिक भार तथा अनुकूलन यानी Load and Adoptation क्या है। दोस्तों, सबसे पहले यदि आपको किसी चीज में प्रदर्शन में आपको सुधार करना है तो जिस स्थिति पर आप कार्य कर रहे हैं, जिस नॉर्मल स्थिति पर आप कार्य कर रहे हैं, उस स्थिति में आपको कुछ परिवर्तन करना पड़ेगा। यदि आप 10 किलो भार उठा रहे हैं तो आपको 11 किलो करना पड़ेगा, 12 किलो करना पड़ेगा। अगर 10 किलो ही हमेशा उठाते रहेंगे तो बताइए आप में क्या परिवर्तन होगा, आपकी स्किल्स में क्या प्रदर्शन, आप आगे कर चल के आपके प्रदर्शन में कोई सुधार नहीं होगा तो आपको प्रशिक्षण करने या ट्रेनिंग लेने से क्या फायदा होगा, कुछ नहीं होगा। यानी भार के द्वारा हमको थकान होती है, जिसका मुख्य कारण होता है शारीरिक अभ्यास और क्रिया, जिसके द्वारा थकान होता है। थकान अनुकूलन के लिए आवश्यक है, थकान अनुकूलन के लिए आवश्यक है, जिस, जिसके, जिससे कि किसी व्यक्ति विशेष की प्रदर्शन क्षमता में सुधार आता है। तो भार से हमारे, हमारे क्या होता है, प्रदर्शन क्षमता में सुधार आता है। तो इसी चीज में दोस्तों किसी कार्य को आप करते हैं तो उसमें थकान होता है। जैसे आपके लाइफ के लिए बहुत सारे परिस्थितियों का आना जरूरी है, उसी तरह आपको ट्रेनिंग के लिए, अपने प्रदर्शन को सुधार करने के लिए उसमें थकान होना भी बहुत आवश्यक है, अपने Load को बढ़ाना भी बहुत आवश्यक है, जिससे आप एक नॉर्मल स्थिति से उठकर एक टॉप लेवल पर पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं भार तथा अनुकूलन क्या है, नहीं Load and Adoptation क्या है। दोस्तों, जैसा कि आप समझ गए कि भार के द्वारा ही हमारे शरीर में थकान होता है, जिसका मुख्य कारण अभ्यास और क्रिया है। जैसे हम अभ्यास और क्रिया करते हैं तो हमारे में थकान आता है कुछ स्तर पर जाने के बाद। तो हमारे अनुकूलन के लिए, जो हमारा अनुकूलन है उसके लिए हमारा व्यक्ति विशेष के अनुकूलन के लिए आवश्यक है थकान।
ठीक है, जिससे कि किसी विशेष व्यक्ति विशेष में की प्रदर्शन क्षमता में सुधार आता है। तो दोस्तों, भार जो है हम अच्छे से समझते हैं पूरी डिटेल में। तो भार जो है प्रशिक्षण तथा प्रतियोगिता की मांग को काबू पाने की एक प्रक्रिया है। भार क्या है? प्रशिक्षण तथा प्रतियोगिता की मांग को काबू पाने की एक प्रक्रिया है, जिससे मनोवैज्ञानिक तथा शारीरिक तंत्रों पर कुछ समय के लिए व्यवधान पैदा होता है। जो कुछ समय के लिए हमारे शारीरिक मनोवैज्ञानिक तथा शारीरिक तंत्र पर व्यवधान पैदा होता है, उसी को हम कहते हैं होमियोस्टेसिस। दोस्तों, कई बार पूछ सकता है कि होमियोस्टेसिस क्या है। तो होमियोस्टेसिस वह भार की वह प्रक्रिया है जो प्रशिक्षण तथा प्रतियोगिता की मांग को काबू पाने की एक प्रक्रिया है, जिससे मनोवैज्ञानिक तथा शारीरिक तंत्र पर कुछ समय के लिए व्यवधान पैदा होता है, जिसे होमियोस्टेसिस कहते हैं। जैसे दोस्तों, आप समझ लीजिए कि आपको यदि प्रति, प्रतियोगिता की आपकी मांग क्या है, प्रतियोगिता की मांग यह है कि आप टॉप लेवल पर पहुंचे। यदि आपको टॉप लेवल पर पहुंचना है तो आपको प्रशिक्षण भी उसी हिसाब से करना पड़ेगा। यदि आप नॉर्मल स्तर पर प्रशिक्षण करेंगे, जिस प्रशिक्षण से आप टॉप लेवल पर पहुंच ही नहीं पाएंगे, आपका परफॉर्मेंस इनहेंस नहीं हो रहा है, यानी प्रदर्शन क्षमता आपकी नहीं बढ़ रही है, तो कोई फायदा नहीं है। इसी प्रदर्शन क्षमता को बढ़ाने के लिए आपके प्रशिक्षण का जो भार होता है उसको बढ़ाना आवश्यक होता है। बिना प्रशिक्षण के भार को बढ़ाए आपका परफॉर्मेंस इनहेंस हो ही नहीं सकता। तो इसी इनहेंस को बढ़ाने के लिए या काबू पाने के लिए मनोवैज्ञानिक तथा शारीरिक तंत्र पर कुछ समय के लिए व्यवधान पैदा होता है, उसी व्यवधान को हम होमियोस्टेसिस कहते हैं। यानी दोस्तों, यदि यही जो हमको थकान पैदा होता है, व्यवधान पैदा होता है, वही आपका होमियोस्टेसिस है। कुछ समय के लिए ही तो होता है, फिर तो आप रिकवरी में हो जाते हैं और फिर उसी ऊर्जा को तुरंत पुनः प्राप्त कर लेते हैं। तो जो दोस्तों यही व्यवधान यदि जो होमियोस्टेसिस जो हमारे मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल रूप से कुछ हद तक व्यवधान पैदा करते हैं, वही होमियोस्टेसिस होता है। जैसे मान लो दोस्तों, यदि आप 10 किलो भार उठा रहे हैं किसी एक्सरसाइज में, अगर हम 15 किलो एकाएक आपको बढ़ा देते हैं तो क्या आपको पहले से ज़्यादा थकान नहीं होगी? क्या आपको पहले से ज़्यादा व्यवधान पैदा नहीं हो रही है? वही जो व्यवधान पैदा हो रहा है, आपको साइकोलॉजिकल चेंजेज हो रहे हैं, आपके फिजियोलॉजिकल यानी शारीरिक तंत्र पर चेंज हो रहे हैं, यही आपका होमियोस्टेसिस है। अगर यही होमियोस्टेसिस जो मानव शरीर में इस होमियोस्टेसिस स्तर से पूर्व स्थिति में या इस स्थिति के साथ सामंजस्य बैठा लेता है, यही एक साधारण सी प्रक्रिया क्रियात्मक व्यवस्था है। और यदि यही होमियोस्टेसिस यानी यही व्यवधान बार बार व्यवधान पैदा करे, यानी कि जो होमियोस्टेसिस यही होमियोस्टेसिस बार बार व्यवधान पैदा करे, तब मानव शरीर में संरचनात्मक तथा मेटाबॉलिक बदलाव आने लगते हैं।
और धीरे धीरे हमारा जो शरीर होता है, व्यक्ति जो होता है, व्यक्ति उस भार को आराम से सहन करने लगता है। इसी को हम क्या कहते हैं, अनुकूलन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, जैसे कि आप दस किलो भार उठा रहे हैं, यदि आपको ग्यारह किलो दिया गया तो आपको पहले दिन बहुत कठिनाई हुआ, व्यवधान पैदा हुआ, लेकिन उसी चीज को आप रोज जब उठाने लगते हैं तो आपको ये महसूस होता है कि नहीं, हम तो उसी उसी भार को उठा रहे हैं, आप उसमें अनुकूलित हो जाते हैं, फिर आपको पता नहीं चलता है कि हमको कोई व्यवधान पैदा हो रहा है। इसी यही चीज आपका अनुकूलन है, ठीक है। तो यही होम्योस्टेसिस अगर बार बार व्यवधान पैदा करे तो मानव शरीर में संरचनात्मक तथा मेटाबॉलिक बदलाव आने लगते हैं। तो क्या बदलाव आते हैं? आपका हार्ट बीट बढ़ जाता है, आपका श्वसन क्षमता बढ़ जाता है, ये सभी चेंजेस आने लगते हैं आपके अप, शरीर में या आपके बॉडी में, ठीक है। यही आपका अनुकूलन है। तो उसी चीज को आप धीरे धीरे सहन करने लगते हैं और उसी चीज को अनुकूलित कर लेते हैं, यही आपका अनुकूलन है, ठीक है, यही आपका अनुकूलन है। दोस्तों और विस्तृत रूप से आपको समझाने के लिए हम व्याख्या करते हैं इसकी। दोस्तों जैसा कि प्रशिक्षण तथा प्रतियोगिता की मांग को पूरा करने के लिए एक खिलाड़ी जो है शारीरिक अभ्यास करता है कि हम हमारे प्रतियोगिता की क्या मांग है, उसमें कितना हमको एफर्ट लगाना पड़ेगा, उसके अनुसार हम शारीरिक अभ्यास करते हैं। जिस अभ्यास के कारण पेशी हमारी क्या होती है, संकुचित और प्रकुंचित होती है। यानी हमें शक्ति कहाँ से प्राप्त होती है? पेशियों के संकुचित और प्रकुंचित होने से ही तो हम सभी अभ्यास या क्रिया करते हैं। इन पेशी क्रिया के लिए हमको क्या आवश्यकता होती है? ऊर्जा की। यदि मेरे हम कुछ खाए पिए नहीं रहेंगे, मेरे में कोई ऊर्जा नहीं रहेगा, तो क्या हम बोल पाएंगे? क्या हम किसी चीज को कर पाएंगे? नहीं। तो इस पेशी को संकुचित और प्रकुंचित यानी फ्लेक्शन एक्सटेंशन होने के लिए हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होते हैं? हमारे पोषक तत्वों से, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा से प्राप्त होते हैं। और जैसे जैसे हम पेशी क्रिया लंबे समय तक करते रहते हैं, वैसे वैसे हमारे जो ऊर्जा प्रदान करने वाले पोषक तत्व होते हैं वो सब समाप्त होने लगते हैं। तो क्या होता है कि हमारे मुख्यतः मसल्स एंड ग्लाइकोजन के साथ जो मेटाबॉलिक एंजाइम्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, मसल्स प्रोटीन होते हैं, bones, ligaments, tendon, nerve tissue सभी में क्षमता वो कम होने लगती है, हमारे ऊर्जा की क्षमता कम होने लगती है। अंत में क्या होता है, जब ये सब कम होने लगते हैं तो हमारे मेटाबॉलिक एक्टिविटी का जो अंतिम उत्पाद होता है उसे क्या कहते हैं? लैक्टिक एसिड, जिसके बनने से हमारे शरीर में थकान उत्पन्न होता है। किसके बनने से हमारे शरीर में थकान उत्पन्न होता है? लैक्टिक एसिड के बनने से। तो अंत में मेटाबॉलिक एक्टिविटी का अंतिम उत्पाद बनता है लैक्टिक एसिड।
और जैसे जैसे गति आगे बढ़ती जाती है और अंतिम उत्पाद की मात्रा यानी लैक्टिक एसिड की मात्रा बढ़ती जाती है और थकान की स्थिति भी बढ़ती जाती है। जब थकान की स्थिति एक स्तर को पार कर दे तो तुरंत क्रिया को रोक देना चाहिए। इस क्रिया को रोकने तथा थकान के कारण अनुकूलन क्रिया जो है वो पूर्ण हो जाती है। दोस्तों, इस प्रकार आप समझे कि भार एवं अनुकूलन है क्या। भार को हम बढ़ाएंगे और उस भार को लगातार करते रहेंगे करते रहेंगे, कुछ दिन में आपका उसमें अभ्यस्त हो जाएंगे, उसको आराम से सहन करने लगेंगे, वही आपका अनुकूलन क्रिया है। तो ये था आपका भार एवं अनुकूलन क्या है दोस्तों। और Load फैक्टर्स जो है हमको हमारे अभ्यास की गुणवत्ता पर निर्भर करता है, अभ्यास का प्रकार कैसा है, Load की आवृत्ति यानी इंटेंसिटी ऑफ Load कैसा है, वॉल्यूम ऑफ Load कैसा है, कितने समय में हम उसको पूरा कर रहे हैं, ये सब भी निर्भर करता है हमारा Load को प्रभावित करने के लिए। दोस्तों, ये था आपका Load एंड अनुकूलन। I hope कि आप Load एंड अनुकूलन यानी कि Load and Adoptation यानी भार तथा अनुकूलन है क्या, इसके बारे में अच्छे तरह से समझ गए होंगे दोस्तों। एंड दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक ग्रुपों में शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। दोस्तों, अन्य बहुत से टॉपिक अभी Sports Training में बचे हुए हैं। Sports Training की विधियां एंड Sports Training में ट्रेनिंग भार के कितने प्रकार होते हैं एंड Over load क्या होता है एंड पीरियडाइजेशन क्या होता है, ट्रेनिंग साइकिल्स कितने होते हैं, इन सब के बारे में अभी डिटेल में वीडियो आने वाला है। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।